हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो के माध्यम से स्टडी लीव से रिलेटेड डिटेल जो है आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं स्टडी लीव लेने का क्या प्रोसीजर है। तो एक्चुअली जब आप Railway में ज्वाइन वगैरह कर लेंगे, जब आपका ट्रेनिंग वगैरह कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद जो है आप स्टडी लीव जो है ले सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं तो। उसके लिए जो है क्या करना पड़ता है कि आप जिस भी कंसर्न डिपार्टमेंट जो Railway का है, एक्चुअली जिसमें जॉब करते हैं, civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, operating, जिस भी कमर्शियल, जिस भी प्रकार का आपका डिपार्टमेंट है जो है उस उनके नाम से जो है लेटर लिखना है। लेटर में मेंशन कर देना है कि आपको क्या पर्पस से जो है, किस पर्पस से आपको स्टडी लीव चाहिए। और उसके बाद जो है जैसे ही आप एक्चुअली स्टडी लीव के लिए एप्लीकेशन देंगे तो उसके बाद अगर वो सेंक्शन कर देते हैं कंसर्न ऑफिसर, जो डिवीज़न लेवल के भी हो सकते हैं, अगर ज़्यादा दिन का स्टडी लीव है अगर उनके दायरे में नहीं आता है तो वो क्या है जोनल लेवल के ऑफिसर से भी एक्चुअली सेंक्शन की जाती है। तो जैसा जितना दिन का जितना पीरियड का जो है आपका स्टडी लीव का एक्चुअली एप्लीकेशन है तो उसका क्या है जो कंसर्न ऑफिसर है वही अप्रूव करते हैं, सेंक्शन करते हैं। उसके बाद जो है आप स्टडी लीव कर सकते हैं। उसमें स्टडी लीव सेंक्शन करने के दौरान ये भी देखा जाता है कि आप जो स्टडी लीव लेने जा रहे हैं तो उसमें जो है जो आपका जॉब प्रोफाइल है उसमें क्या कोई बेनिफिट होने वाला है क्या, तो बहुत सारा चीज़ उसमें देखा जाता है। जो कंसर्न ऑफिसर जो होते हैं उनका ये वर्क है, वो देखेंगे। तो अगर वो अलाउ कर देते हैं, अगर आपका सेंक्शन कर दिया जाता है एप्लीकेशन, तो आप जो है जहाँ भी जो भी चाहे पीएचडी या एमएससी जिस भी प्रकार का डिग्री लेना चाहते हैं वो आप जा सकते हैं और डिग्री आप लेकर जो है फिर से एक्चुअली Railway जहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं फिर से वहाँ पे आके जॉब ज्वाइन कर सकते हैं। तो यही सारा डिटेल है स्टडी लीव से रिलेटेड। आशा करते हैं इस वीडियो के माध्यम से जो है स्टडी लीव का क्या प्रोसीड्योर है ये डिटेल जो है आपको समझ में आएगा। अगर आपको चैनल अगर अच्छा लगता है जरूर लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। धन्यवाद।